गुड बाउनिए स्टुडेंट्स वेलकम टू ओनिंग क्लास आज जो हम लोग है वो है पहले आप लोग क्लास तू सब्जेक्ट मैक्स पेज नंबर आप लोग का है 114 पेज नंबर क्या है 114 तो what 114 में what problem है एक सब्साइज आपका जो है वो एक सब्साइज आपका हो क्या जार इसका है? एक सब्साइज आपका जाएज आवका जाएज आपका है कि वाट फैर्मेंज स्कायर में नहीं सैंप डाइन हो और यूर्ज जब स्कार्णरी अक्वेंज सुंदेंशेह कंब एक नियूद्विन सर्छें कि फिल्ग घनाया है कि हम लोग का जो exercise नहीं पढ़ रहा है वो multiplication है ठीक है तो हमको पता है कि इसमें करना क्या है क्या करना है multiplication करना है there are 21 students ठीक है question number 1 there are 21 students 21 students in a class how many students how many students are there in three classes ठीक है students यहां देखेंगे there are 21 students in a class how many students are there in three classes तो एक class में 21 students है ठीक है तो यहां हम 21 students ठीक है are there in three classes तो three classes में एक पराइगे तो तो थीरका टेबल one मर पराएगे तो क्या होजाएगा 3 और अब तो यहां होगा ठीका टेबल 2 मर पराएगे तो 3 to the 6 यानि कि 3 classmen 63 students है अब question number question number 4 देखेंगे question number 1 दो बता दिये question number 4 में देखेंगे their call आप इसको अपने copy में note down टाएंगे और समझेंगे question number 4 अब इसमें का question number 4 देखेंगे ठेक है question number 4 में है there are 16 balls in a bag how many balls are there is 9 bags तो यहां पर पाले है question देखेंगे there are there are 16 balls in a a bag bag how many balls are there in in 9 bags तो 9 का टेबल 6 वर परेंगे तो क्या हो जाएगा 9 सीख़ा 54 54 तो वर्स की संक्चर 4 है तो यहां 4 लिखेंगे अज़ा कितना 5 तो 9 में जा 9 और 9 में 5 एड करेंगे 10 11 12 13 14 तो 10 11 12 13 14 यही 144 ठीक है students अब आप देखेंगे question number 5 there are 7 days in a week how many days are there in a 24 weeks तो यह 1 week में 7 days होते हैं तो 24 weeks में कितने days होंगे तो हम 24 में 7 से multiplication करेंगे ठीक है तो इस तरह students आप लोग page number 114 का आप लोग what problems आज सामें बना के आप लोग exchange करेंगे तो चलिए आज की class में बस इतना है